नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं एस्ट्रोलॉजर माधव शर्मा Khushjivan राशिफल के यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। वृश्चिक राशि के नवंबर दो हज़ार तेईस के राशिफल के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं। इस राशिफल के अंदर हम बात करेंगे कैसा रहेगा यह माह वृश्चिक राशि वालों के लिए, कौन कौन से ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, महत्वपूर्ण भाव कौन कौन से रहने वाले हैं इस माह के अंदर, किन भावों से रिलेटेड आपको फलों की प्राप्ति हो सकती है। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे Khushjivan राशिफल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि राशि स्वामी की। वृश्चिक राशि मंगल बनते हैं राशि स्वामी। मंगल का गोचर बहुत महत्वपूर्ण गोचर होता है किसी भी राशि के लिए, क्योंकि अगर हम बात करें मंगल बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। प्रथम स्थान के स्वामी और छठे भाव के स्वामी होकर कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन्स के स्वामी हैं। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर चंद्र लग्न के स्वामी हैं, मन स्थिति के स्वामी भी रहने वाले हैं मंगल देव। यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो तुला राशि के अंदर अपने से द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। मंगल का गोचर द्वादश भाव में बहुत अच्छे फल देकर नहीं माना गया है। मंगल यहाँ तुला राशि में सूर्य और बुध के साथ में है। सूर्य और मंगल की युति अच्छी युति है। अगर हम बात करें सूर्य और बुध की युति, इनकी युति भी अच्छी युति, अच्छे फल देने वाली युति मानी गई है। मंगलदेव इसी माह में अपना राशि परिवर्तन करके तुला राशि से वृश्चिक राशि में प्रस्थान करेंगे। वृश्चिक राशि इनकी स्वयं की राशि है। जो भी कार्य बहुत समय से बनते नहीं दिखाई दे रहे थे, उन कार्यों के अंदर यहाँ आपको सफलता मिलती हुई अवश्य दिखाई देने वाली है। मंगल के राशि परिवर्तन के दौरान इस माह के अंदर मंगलदेव अपनी चतुर्थ दृष्टि अपने सुख भाव के ऊपर, सप्तम दृष्टि अपने पार्टनरशिप, अपने बिजनेस को लेकर, लाइफ पार्टनर को लेकर और अष्टम दृष्टि अपने अष्टम भाव पर डालने वाले हैं। मंगलदेव यहाँ पर आपके राशि स्वामी होते हुए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। बात करते हैं धन भाव की, तो देवगुरु बृहस्पति बनते हैं धन भाव के स्वामी। देवगुरु बृहस्पति अगर हम उनके गोचर की बात करें तो छठे भाव से गोचर कर रहे हैं, वक्री अवस्था में है और मेष राशि के अंदर ही रहने वाले हैं। देवगुरु बृहस्पति का धन भाव के स्वामी का, साथ ही साथ पंचम भाव के स्वामी का, हायर एजुकेशन के स्वामी हैं, संतान भाव के स्वामी हैं, बुद्धि के स्वामी हैं, विद्या के स्वामी हैं। यहाँ देवगुरु बृहस्पति छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। यहाँ जो भी जातक कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह गोचर अत्यंत शुभ है। बात करें धन भाव को लेकर तो यहाँ धन को लेकर थोड़ी सी परेशानी देखने को मिल सकती है, क्योंकि धन भाव के स्वामी होकर द्वादश भाव पर दृष्टि डालना, छठे भाव में से गोचर करना, कहीं ना कहीं आपके धन को लेकर थोड़ी सी परेशानी पूर्वक यह माह अवश्य दिखा रहा है।
बात करते हैं आपके चतुर्थ भाव की यानी सुख भाव की, आपके मकान जमीन जायदाद को लेकर। यहाँ अगर हम बात करें, शनिदेव चतुर्थ स्थान से गोचर कर रहे हैं, अपनी ही राशि में है, कुंभ राशि के अंदर गोचर कर रहे हैं। अगर हम बात करें तीसरी दृष्टि आपके आपके छठे भाव, और अगर हम सप्तम दृष्टि की बात करें आपके कार्यक्षेत्र, दशम दृष्टि आपके चंद्र लग्न पर, तीनों पर डाल रहे हैं। यहाँ शनि की दृष्टि गुरु के ऊपर है जो कि धन भाव के स्वामी। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आप अपने आ, मकान के लिए कहीं ना कहीं धन का लोन अवश्य ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर छठा भाव आपको कर्जे से रिलेटेड अवश्य यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो देवगुरु बृहस्पति का छठे भाव में गोचर, शनि की छठे भाव में दृष्टि और देवगुरु बृहस्पति यानी धन भाव के स्वामी पंचम भाव के स्वामी पर दृष्टि, तो शनिदेव यहाँ पर दशम भाव, क्योंकि सप्तम दृष्टि भी वे अपने दशम भाव के ऊपर डाल रहे हैं, तो शनि का होल्ड बहुत ज़्यादा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ इस गोचर के फलस्वरूप में, तो यहाँ पर अगर दशाएं शनि से रिलेटेड रिलेटेड चल रही हैं तो आपका कार्यक्षेत्र, आपका धन भाव और आपके अगर मैं बात करूँ आ, मकान से लेकर ज़मीन से लेकर प्रभावित अवश्य होगा। बात करते हैं कार्यक्षेत्र को लेकर। सूर्य बनते हैं दशम भाव के स्वामी यानी कार्यक्षेत्र के स्वामी, अपने से द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं चंद्र लग्न से द्वादश भाव में सूर्य का गोचर बहुत शुभ फलदायी नहीं है। साथ के साथ सूर्यदेव यहाँ पर तुला राशि में नीच के होकर गोचर कर रहे हैं, तो माह का मध्य तक यहाँ पर आपको कार्यक्षेत्र में परेशानी देखने को मिल सकती है। लेकिन मध्य माह के बाद में यानी सूर्य के राशि परिवर्तन के बाद में कि वह तुला से निकलकर वृश्चिक राशि में प्रस्थान करने वाले हैं, यहाँ आपको दशम भाव से रिलेटेड यानी आपके कार्यक्षेत्र से रिलेटेड अच्छे फलों की प्राप्ति देखने को मिलेगी। लग्नेश का यानी चंद्र लग्न का दशम भाव में और दशमेश यानी दशम भाव के स्वामी कार्यक्षेत्र का चंद्र लग्न से गोचर आपके कार्यक्षेत्र में वृद्धि के संकेत देता है। बात करते हैं यहाँ पर आपके बिजनेस को लेकर यानी सप्तम भाव। सप्तम भाव आपका पार्टनरशिप, लाइफ पार्टनर से रिलेटेड भी माना गया है। शुक्र बनते हैं आपके यहाँ पर स्वामी। शुक्र के गोचर की बात करूं, दशम भाव से गोचर कर रहे हैं, सप्तमेश का दशम से गोचर बिजनेस के अंदर, क्योंकि दशम भाव और सप्तमेश का अगर कनेक्शन बन रहा है गोचर के अंदर तो यहाँ पर आपके बिजनेस की संभावनाएं अत्यधिक बढ़ जाती है। यानी वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो जो भी जब तक बिजनेस से जुड़े हुए हैं उनके लिए यह गोचर अत्यंत शुभ फलदायी है। शुक्रदेव अपना राशि परिवर्तन करके आपकी सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि और इसी माह में कन्या से निकलकर तुला राशि में प्रस्थान करने वाले हैं। शुक्रदेव कन्या राशि के अंदर एकादश भाव में लाभ भाव में गोचर करेंगे, लेकिन यहाँ नीच राशि के शुक्रदेव कन्या राशि के अंदर माने गए हैं। साथ के साथ केतु से युति भी होने वाली है, तो इस माह के मध्य के अंदर आपको थोड़ा सा अपने बिजनेस के अंदर परेशानी देखने को मिल सकती है, लेकिन राशि परिवर्तन के दौरान यानी इस माह के अंत तक भी शुक्रदेव अपनी स्वराशि के अंदर तुला राशि के अंदर प्रस्थान करेंगे, जो कि आपके बिजनेस के लिए एक बहुत अच्छा संकेत दिखाई दे रहा है। भाग्य की बात करें, भाग्य भाव पर किसी भी ग्रह की दृष्टि यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। राहु यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो राहुदेव पंचम भाव में बैठकर नवम भाव पर यानी आपके भाग्य भाव पर अपनी पंचम दृष्टि अवश्य डाल रहे हैं।
राहु की दृष्टि की बात करें तो राहु देव यहाँ पर लाभ भाव पर भी दृष्टि डाल रहे हैं और पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। राहु का नवम भाव, पंचम भाव, एकादश भाव यानी लाभ भाव को प्रभावित करना अचानक धन प्राप्ति के संकेत भी देते हुए दिखाई दे रहे हैं। हेल्थ की बात करें तो मंगल यहाँ द्वादश भाव से निकलकर इसी माह के अंदर वृश्चिक राशि के अंदर प्रस्थान करेंगे। हेल्थ अच्छी रहने वाली है, धन संबंधी थोड़ी परेशानी देखने को मिलेगी। कार्यक्षेत्र भी अच्छा रहेगा, बिजनेस से जुड़े जातकों के लिए अच्छा समय है। लाभ के संकेत भी यहाँ पर अवश्य मिल रहे हैं, क्योंकि लाभ भाव के स्वामी की बात करें तो वे भी द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं, लेकिन राशि परिवर्तन करके वे भी तुला से निकलकर वृश्चिक और वृश्चिक से निकलकर धनु राशि के अंदर प्रस्थान करेंगे। लाभ भाव के स्वामी, एकादश भाव के स्वामी का धन भाव से गोचर धन के लिए अच्छे संकेत यहाँ देता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ के साथ लाभ भाव से से रिलेटेड भी अच्छे संकेत आपको देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।